तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे नए वीडियो में। तो सबसे पहले तो बता दूं, आज जो मैच होने वाला है ECS Portugal का T10 वाला मैच आज साढ़े चार बजे LCA और पंजाब के बीच मैच होने वाला है। आज दो मैच होने वाला है सेम टीम के बीच में, तो आप वीडियो को एंड तक बने रहना। आज साढ़े आठ बजे भी ये मैच होगा, तो दोनों की टीम में आपको प्रोवाइड कर दूंगा Telegram Channel पर, जहां का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। LCA और पंजाब के बीच में मैच होने वाला है, तो आप उम्मीद रखना कि पंजाब की मैच ये टीम विन हो। तो अगर मैं बात करूँ आज टीम एंड कॉम्बिनेशन की तरफ, तो देखो सबसे ज़्यादा यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे होंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में ऐसे प्लेयर का सिलेक्शन जिसको डिजर्व नहीं करते हैं, हम डिजर्व नहीं करते हैं, क्योंकि देखो आर मुस्तफ़िक और एम रावल सबसे ज़्यादा परसेंट सिलेक्शन है। अगर मैं इसके स्टेट्स बताऊँ तो आप भी इन दोनों प्लेयर को ड्रॉप करोगे। देखो दस मैच में एम रावल के स्टेट्स बताता हूँ, दस मैच में सिर्फ अठारह रन बनाए। अब इसको मैं इसको टीम में रखूँगा नहीं, तो इम्पोर्टेंट है नहीं, और सत्तर परसेंट सिलेक्शन है और काफ़ी लोग इनको ले रहे हैं। एफ मुस्तफ़िक की बात करूँ तो इसके भी चार मैच में सिर्फ बत्तीस रन बनाए, इम्पोर्टेंट नहीं है। उसकी जगह आप इससे अच्छा एस खान को लेकर चलो, क्योंकि न्यू प्लेयर है, अभी इस टूर्नामेंट में खेलना आया, पहले नहीं खेला है, तो हो सकता है ये आज रन बनाए। अगर टॉप ऑर्डर में मेंशन हो तो आप इसको ज़रूर रखना, ट्रम्प पिक बनेगा। बैटिंग सेक्शन अगर बात करूँ तो देखो एस सिंह, एस सिंह का अगर मैं स्टेट्स बताऊँ तो अट्ठाईस मैच खेले, अट्ठाईस मैच में चार सौ अड़तीस रन बना है, बॉलिंग नहीं कराने वाला है। चाहो तो रख सकते हो वरना ड्रॉप कर सकते हो, वो आपकी मर्जी, बट मैं रखूँगा, इंपॉर्टेंट है, टॉप ऑर्डर में मेंशन होने वाला है, बैटिंग करने वाला है, तो इम्पोर्टेंट है, लेकर चलना। क्यू अनवर की मैं बात करूँ तो देखो क्यू अनवर ने छब्बीस मैच खेले, छब्बीस मैच में हालांकि रन काफ़ी कम बनाए हैं, सिर्फ वन सेवेंटी वन रन बनाए। और हाँ, हर मैच में बंदा बॉलिंग करा रहा, तीस मैच में इसने सोलह विकेट भी लिए हैं, दो दो ओवर की बॉलिंग कंफर्म है, लेकर चलना, बॉलिंग समय पॉइंट दे सकता है। आर इमरान, आर इमरान को लोग काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप कर रहे हैं, बट क्यों कर रहे हैं, सिर्फ उनतीस परसेंट सिलेक्शन है, बाकी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है आर इमरान, जो कि उनपचास मैच खेले जो कि आठ सौ अट्ठावन रन बनाए, बॉलिंग ग्यारह मैच में इसने बॉलिंग कराई है और हाँ सात विकेट भी लिए हैं, तो इम्पोर्टेंट है, लेकर चलना, ट्रम्प पिक बनेगा क्योंकि उनतीस परसेंट सिलेक्शन है, किसी को नहीं पता, मैं बता देता हूँ ट्रम्प पिक है और इसके स्टेट्स भी काफ़ी अच्छे हैं। अगर मैं बात करूँ यू जाहिद, यू जाहिद की, तो दस मैच में सिर्फ सत्तावन रन बनाए और बॉन्दा बॉलिंग नहीं करने वाला। दस मैच में सिर्फ सत्तावन रन है, ड्रॉप करने जैसा है, टीम में लेकर मत चलना। ए हर्षद न्यू प्लेयर है, अवॉइड करना क्योंकि न्यू प्लेयर है, स्टेट्स है नहीं, अभी खेलना आया है। बाकी डी पटेल, डी पटेल को लोग अवॉइड कर रहे हैं। बाकी चौथे या पाँचवें नंबर पर बैटिंग करना आएगा। थर्टी फाइव परसेंट सिलेक्शन है, सॉरी थर्टी फाइव मैच खेले हैं और दो सौ चौहत्तर रन बनाए हैं, जो कि ठीक ठाक ऑप्शन है। अगर आप चाहो तो क्यू अनवर की जगह आप इसको ले सकते हो, क्योंकि उससे ज़्यादा रन ये बना लेगा बैटिंग से, बट वो बॉलिंग कराएगा, ये बॉलिंग नहीं कराने वाला। छः परसेंट सिलेक्शन है, ट्रंप पिक बन सकता है, चाहो तो रख सकते हो। ए अहमद की बात करूँ तो उन्नीस मैच में एक सौ तीन रन बनाए, तो अगर आप चाहो तो रख सकते हो, क्योंकि देखो उन्नीस मैच खेले हो और एक सौ तीन रन हजम नहीं होती है, तो आप चाहो तो ड्रॉप करने जैसा है। मैं इसको नहीं लूँगा और सजेस्ट भी नहीं करूँगा। एफ फरूक के बारे में बात करूँ तो देखो बंदा बॉलिंग कराएगा, दो दो ओवर की बॉलिंग कंफर्म है। आठ मैच में इसने छः विकेट लिए और बॉलिंग से तो पंद्रह मैच में सिर्फ वन फोर्टी सिक्स रन ही बना पाया। तो चाहो तो रख सकते हो, मैं अभी के लिए टीम में रख रहा हूँ क्योंकि इम्पोर्टेंट रहने वाला है। बाकी यहाँ से बाकी आर हुडा, आर हुडा की मैं बात करूँ तो देखो गाइज, आर हुडा बॉलिंग कराता है और सबसे ज़्यादा बॉलिंग से इसको एडवांटेज है, काफ़ी खतरनाक लेवल की बॉलिंग कराता है, बट इसको ओवर नहीं दिया जा रहा है। बारह मैच में सिर्फ दो मैच में बॉलिंग कराई है और हाँ बारह मैच में इसने अगर रन की बात करूँ तो नाइन्टी टू ही रन बना पाया। बॉलिंग काफ़ी तगड़ी करा रहा है, अगर खेलता है नंबर फाइव ऑप्शन में होता है बॉलिंग से तो मैं इसको ज़रूर ट्राई करूँगा, वरना इसको ड्रॉप करूँगा। ये मतीन न्यू प्लेयर है, ड्रॉप कर सकते हो क्योंकि अभी तक खेला नहीं है और स्टैट्स है भी नहीं इसके, तो न्यू प्लेयर है, इस टूर्नामेंट में पहली बार खेलना आया, तो इसके बारे में कुछ ज़्यादा बात करते नहीं है। के सुतार, के सुतार के बारे में बात करूँ तो छः मैच में सिर्फ फोर्टी टू रन बनाए, छः मैच में फोर्टी टू रन। बैटिंग से उम्मीद मत करना और बॉलिंग भी नहीं कराने वाला और शायद ये मैच ना खेले। बाकी एन राणा दस मैच में एक सौ तीस रन बनाए, दस मैच में एक सौ थर्टी रन, चाहो तो रख सकते हो, मैं नहीं रखने वाला। बाकी के न्यू प्लेयर है, स्टेट्स है नहीं इनके और इस टूर्नामेंट में पहली बार खेलना है। जो नहीं खेल रहे पुराने खेले थे उसे मैंने आपको स्टेट्स बता दिए है। ऑलराउंडर सेक्शन से आगे बढ़ते हैं। एम तारिक, एम तारिक के बारे में बात करूँ तो फोर्टी थ्री मैच खेले हैं और फोर्टी थ्री मैच में दो सौ बयासी रन बनाए। ठीक ठाक ऑप्शन है, अगर आप इसको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने की सोच रहे हो तो बिल्कुल भी मत बनाना, क्योंकि देखो बॉलिंग से आप उम्मीद रख सकते हो बट बैटिंग से आप उम्मीद मत रखना, क्योंकि फोर्टी टू मैच में सिर्फ फोर्टी फाइव विकेट लिया है, यानी बॉलिंग काफ़ी स्ट्रांग है बट बैटिंग इतनी स्ट्रांग है नहीं, तो मैं अभी के लिए रख रहा हूँ। ए अली की बात करूँ तो नौ मैच खेले और नौ मैच में इसने एक सौ बहत्तर रन बनाए और नौ मैच में इसने बॉलिंग भी कराई है, दो ओवर कंफर्म है और नौ विकेट भी लिए, तो इम्पोर्टेंट है लेकर चलना। और हाँ उसके बाद डी पटेल, डी पटेल अगर आप चाहो तो रख सकते हो, तीन सौ ग्यारह रन बनाए डी पटेल यहाँ से तीन सौ ग्यारह रन बनाए इस मैच में, जो कि अड़तीस मैच में तीन सौ ग्यारह रन। इंपॉर्टेंट है लेकर चलना, के बी सी बनाकर चल सकते हो क्योंकि हर मैच में दो ओवर की बॉलिंग करा रहा है। अड़तीस मैच में इसने इकतीस विकेट भी निकाले हैं, तो इम्पोर्टेंट है, लेकर चल सकते हो। अगर मैं यहाँ से बात करूँ यू मोहम्मद की, यू मोहम्मद अगर देखा जाए तो अच्छा ऑप्शन है। 21 मैच में 235 रन बनाए, 21 मैच में इसने बनाए 235 रन। आप ध्यान से सुनना मेरी बात, बाकी अभी हर मैच लिख कर तो नहीं बता सकता क्योंकि टाइम लगता है इसमें, तो अभी के मैं सिर्फ फटाफट बोल कर बता रहा हूँ। हर मैच के बारे में आप चाहो तो कॉपी और पेन लिख कर लिख सकते हो। 21 मैच में 235 रन बनाए इसने, जो कि ठीक ठाक ऑप्शन है। और कैप्टन वीसी बनाने के लिए हमारे लिए मस्ट पिक रहना चाहिए क्योंकि 21 मैच में इसने 21 विकेट भी निकाले। टॉप ऑर्डर में मेंशन होता है और टॉप ऑर्डर का बैट्समैन भी है, तो रख सकते हो, इम्पोर्टेंट है। हर सर्वर की बात करूँ तो इसको भी रखना ज़रूरी है, इम्पोर्टेंट है, क्योंकि देखो सबसे ज़्यादा पॉइंट दिए है, कैप वीसी बनाने जैसे लायक है, रख सकते हो। पचपन मैच में 902 रन बनाए हैं और हाँ अड़तीस मैच में बॉलिंग की है और बत्तीस विकेट निकाले हैं, तो इम्पोर्टेंट है, लेकर चल सकते हो। यहाँ से मैं अभी के लिए एम फारूक को ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि शायद मैच ना खेले, बहुत रिस्की होगा। बाकी मैं आपको ट्रंप पिक की बात करूँ तो देखो डी सद्दीक हमारे लिए ट्रंप पिक बनेगा। और हाँ यहाँ से एदार, एदार आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, ये भी हमारे लिए ट्रंप पिक बनेगा। दोनों के स्टैट्स काफ़ी खतरनाक लेवल के हैं। अगर मैं बताऊँ तो इसने सत्ताईस मैच खेले हैं और सत्ताईस मैच में पाँच सौ तेरह रन बनाए, चौदह मैच में बॉलिंग की है बट चौदह मैच में विकेट भी निकाले। अगर सिर्फ डी सद्दीक की बात करूँ तो देखो डी सद्दीक हमारे लिए मस्ट पिक है, पच्चीस मैच खेले और पच्चीस मैच में इसने बनाए पाँच सौ चौबीस रन, पाँच सौ चौबीस रन बनाए, तेईस मैच में बॉलिंग की है और सत्रह विकेट भी है। ट्रंप के पाँच परसेंट सिलेक्शन है। अगर आपको रिस्क लेना ले सकते हो, मैं लूँगा और हंड्रेड परसेंट हमें पॉइंट देने वाला है, तो ट्रंप पिक है और इस मैच में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। फर्स्ट मैच में मैं हमेशा बोलता हूँ, अगर मैं आपको स्टैट्स बताऊँ तो आप इन्वेस्टमेंट ज़रूर करना, क्योंकि वो मैं स्टैट्स के हिसाब से टीम बनाता हूँ और वही परफॉर्म करती है। तो यहाँ से हमें ए सर्वर को भी लेना है, बट ऑप्शन हमारे लिए काफ़ी कम है, हमें इस एक प्लेयर को ड्रॉप करना पड़ेगा और वो है क्यू अनवर को। क्यू अनवर से अच्छे पॉइंट हमें यू मोहम्मद दे सकता है, तो हम क्यू अनवर को ऐसे ही फालतू क्यों ले।
बॉलिंग सेक्शन अगर मैं बात करूँ तो देखो पी मितुल, पी सिंह दोनों इंपॉर्टेंट है, लेकर चल सकते हो। पी सिंह की अगर बात करूँ तो सबसे ज़्यादा विकेट भी निकाले हैं, पच्चीस विकेट निकाले हैं, सॉरी पच्चीस नहीं निकाले हैं, बारह विकेट निकाले हैं और पंद्रह मैच में। इंपॉर्टेंट है बट अच्छे खासी बैटिंग कर लेता है, तो रख सकते हो। पी मिथुल चवालीस मैच में दो सौ पंद्रह रन बनाए, इकतीस मैच में तेईस विकेट है, तो चाहो तो रख सकते हो। यहाँ से एस अली नकी की बात करूँ तो मैं एस अली नकी जो कि ट्रंप पिक बन सकता है, छत्तीस मैच में पचास रन बनाए, तैंतीस मैच में पच्चीस विकेट है, चाहो तो रख सकते हो। बाकी यहाँ से एस पटेल, एस पटेल बत्तीस मैच में एटी एट रन और तेरह मैच में बॉलिंग कराई है, अठारह विकेट लिए। बॉलिंग काफ़ी खतरनाक करा था बट हर मैच में नहीं कराता है, अगर एक मैच में कराता है तो साढ़े आठ बजे वाले मैच में नहीं करेगा। बाकी इतने अच्छे ऑप्शन है नहीं, या तो आप सबको ड्रॉप कर सकते हो। और एक प्लेयर मैं ऐसा बता देता हूँ जो कि हमारे लिए मस्ट पिक रहना चाहिए, तो वो है F Rahim. F Rahim trump pick है, खेले तो आप ज़रूर ट्राई करना, काफ़ी अच्छी बॉलिंग करा लेता है। अभी के लिए मैं ऐसे सिर्फ पी सिंह को ले रहा हूँ, बाकी तो सबको अवॉइड कर रहा हूँ क्योंकि ऑप्शन बहुत सारे हैं। और अगर प्लेइंग इलेवन कोई नहीं खेलता है तो मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा। कैप वी सी की मैं बात करूँ तो देखो मैंने बोला था एम तारीख को सब लोग कैप वी सी बनाकर चलेंगे, बैटिंग से उम्मीद मत रखना, सिर्फ बॉलिंग से पॉइंट देंगे। तो यहाँ से अगर आपको कैप्टन बनाना डी सद्दीक, पाँच परसेंट सिलेक्शन है, कोई ट्राई नहीं करेगा देखना। इस मैच के बाद कैप्टन के सिलेक्शन इसके सबसे ज़्यादा होने वाला फर्स्ट मैच के होने के बाद, तो आप अभी से बना लो तो आप ही जीतोगे, मेरे तो क्या। अब इसको कैप्टन बनाने के बाद ये सर्वर हमारे लिए मस्ट पिक है वाइस कैप्टन के लिए, यू मोहम्मद मस्ट पिक है, चाहो तो एम तारीख को भी बना सकते हो, बट अभी के लिए मैं इस सर्वर को बना रहा हूँ। तो ये टीम मेरी डेमो टीम थी, फाइनल टीम टेलीग्राम पर मिलेगी, तो जाओ जल्दी से जुड़ जाओ टेलीग्राम पर।